यह है धरमसाला पालंपुर हाइवे और आज हम जा रहे हैं बीर बिलिंग पराइक लाड़िंग करने के लिए और यह है अटी गार्डन है यहां पर बहुत अच्छी जगह है कल हम इसकुटी से यहां तक आये थे बट यहां से बापस हो गए थे क्योंकि थोड़ा अंदेरा हो गया था आज हम उसी रास्ते पर फिर से जा रहे हैं अब नाइस भीव यह सचिन भीया है बहुत सही है और इन ही के साथ हमने सारे जगह घूमें हैं मोशली यह देखो नीचे अब यह दो यह दो यह दो यह दो यह दो आपना अच्छाए दी गार्डन हैं कि यह दो जारा है ना ते जोड़ा शूप किया और इस ना डिस्टेंस और दो किलो मेटर का डिस्टेंस यह दो इस यह हैं गोपाल पूरजू कि यह दो किलो मेटर का डिस्टेंस आप यह हम आगे गोपाल पूर जू अभी घूमने नहीं जा रहे हैं बड़ हम ऐसे ही थोड़ा देख रहे हैं अब भी भालू देखने आयते यह पादम लेखते हैं कि साम को बापिस आएंगे तब देखेंगे हम लोग अभी आप देखो यह मस्त नहीं जा रहे हैं कर को फिर्ष यह को बापाराम रहीम हां इस के परक्ति है यह वाली और हम अल्मूस्ट पहुच चुके हैं बीर आपको दिख रहा होगा सामें पहाणों पे हैं लोग पारा ग्लाडिंग कर रहे हैं यह मॉनिष्ट्री है चाहिद यह से आपको भी जादा रहते हैं यह वह देखें लोग उपर आप मैना ग्लाडिंग कर रहे हैं देख रहा है और नाइस बहुत ही ज्यादा हाइट है यह लेंडिंग पॉइंट है यहाँ पर और उपर पहाड़ी सम लोग ओड़ने वाला है यह वह दो आपको देख रहे हैं यह वह देखने अचिंगत और हम आ चुके हैं बीच से बिलिंग तक 18 किलो मीटर ऊपर चड़ के आए पहाडी पर और यहां से यह आए एशिया का एशिया का हाई जैट एंड वर्ल्ड सेकेंड हाई जैट परेगलाइडिंग पॉइंट है और हम यहां से परेगलाइडिंग करने वाले हैं अच्छा लग रहा है है एक्साइटमेंट भी है बड़ पता नहीं वह देख रहा है सकते हैं यह लोग यह ओ हो मस्त देखने कैसा फील कर रही है और देखते हैं अभी कैसा अभी तो अच्छा लग रहा है अब पता नहीं जब फ्लाइग करेंगे और यह यह लिए क्या है नीचे से हमें अपनी गाड़ी से बहुत जिग-जग रास्ते थे अब फैसे की जी जाएं पाइब बीलिंग तो थोड़ा दस-पंद्रा मिन्ट ना फोटो वज़े रहे हैं ले लीजी ठीक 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 तो दस से बारा मिनिट ठीक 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 है उस वाले स्पोर्ट में लो अच्छा है अधरी जा रहे हैं ठीक है अब यह मस्त अब यह क्या है यह सोलो है यह अच्छा यह पूरा अश्चा यह काफी दूर दूर जाते ना गूमने तो यह फिश कवर हारनेश वहते हैं इसको अच्छा तो मतलब इसमें रिलाक्स बैठा रहता है पाइलेट ओके पाउंज वह श्टेट रहते हैं और गमी य अब कितने दिन के ट्राइडिंग चाहिए सब करने के लिए यह सार को रहते हैं तो करना चाहते हैं तो इदर आ सकते हों अच्छे के चार्जिस क्या है तीस हजार तीस हजार के समसे भी ओके बन जो रहे हैं वह तीस हजार रहे हैं कि अपन के आई है परेगलाइडिंग वीडियो बहुत बड़ा है इस बज़े से हम इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में एड कर रहे हैं और लेंडिंग कर चुके हैं और समेक्स्पियेंस मैं द्वारा करना चाहूंगा बहुत अच्छा लगा मुझे आप देख सकते हैं यहां पर वह लेंडिंग हो रही है उदर यह कुछ लोग ट्रेनिंग कर रहे हैं यहां पर स्टुडेंट्स हैं यहां मतलब ट्रेनिंग भी मिलती हैं लोग बहुत सारे हैं जो और वह इसलो राइड करते हैं देखो आप उपर देखो गे न कुछ लोग बहत उचाईब एं तूर काफी वह सोलो राइडर है वहां पर ट्रैनिंग करते हैं साथ से अठ दिन उसके बाद फिर सोलो राइडिंग करता हैं हम लोगों कैसे डारेक्टली एलाओट निया है यह है फुद्यों जिछल करा रहे हैं वह लौवड नहीं है या पर लुट रहा है प्याद थोड़ा बहुत करा रहे हैं तो यह देखा रहा चिला रहे हैं जो फ्सक्राइब मस्ट इन ऑज दौने को स्वेखा है और जो ऐसे इसे कि अब लेंड बोरे हैं यह आपको दिखा रहे हैं मैं बहुत देर से वीडियों से लिए बना रहा था कि आपको बता पहूं यह लोग लेंड कर रहे हैं अब हुआ है हमने पराग्लाइडिंग किया है उनका यह नाम है अब फूट पॉइंट तो क्याते हैं इसको यह इन्होंने कराया था इनकी गाड़ी थी जो हमें नीचे से बीर से बिलिंग बिलिंग तक लेके गए थे यह हम बीर बिलिंग से धरम साला जा रहे थे तो यह पालंपूर से आंगे यह टी गार्डन है अच्छा है काफी वड़ा है नीचे तक हम लोग गूम किया है रोड गया नीचे आंगे गाउं है तो हां मैं रोड से रास्तंदर की तरफ गया है तो यहां पर काफी वड़े वड़ेटी गार्डन्स है आप देख रहे होगे यह मैं आपको बीन्स दिखाता हूं यह देखो यह और यह है बैजनाथ टेंपल लोगों का यह कहना है कि जब रावन संकर जी की सिब्लिंग को कैलास से लेके आया था तो इधर ही रुका था बीच में तो उसने जो सिब्लिंग को यहीं पर रख दिया था तो लोगों का कहना है कोई करो है वोई सिब्लिंग यहां पर है तो क्या है ठीला यहलो जो जाल तेंपल। मौं you can see from outside because because of covid inside entry is not allowed hey, say hello hey to ooooh यह है चमड माता मंदिर यहां अंदर वीडियो लेना एलाउड नहीं है तो मैं बाहर से ले रहा हूँ यह जब हम आपालमपुर से धर्मसला की तरफ जाते हैं तो रास्ते में मिलता है कि कफी बढ़ा है मंदिर बहुत बढ़ा है कि अधर भी काफी बड़ा मंदिर है नीचे कोई रिवर भी है छोटी सी पानी बह रहा है वो ब्रिज है कि अधा कि अधा कि अधा कि अधा कि कि अधा कि अधा कि मत कि झाल